नमस्कार भारत के पहले मोबाइल न्यूस चानल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर कश्मीर में कर्फ्यू का एक माँ ग्रहमंत्र वाले में हुई उच्च सर्य बैठक बैठक में रक्षा मंत्री परिकार जिजू और अजुद दोभाल मौजूद सियम महबूबा ने भी की ग्रहमंत्री राजनाच से मुलाकाद पीएमो ने सार्वजुनिक की अफसरो करमचारियों की सार्वी भासर खुलबे सबसे महेंगे सचीफ पिछले सब्ता ही बने प्रधान मंत्री के सचीफ जम्मु कश्मीर के कुपाड़ा जुले में नियंत्रन रेखा के पास आतंकियों से मुद्भे बीएस एफ के दो जवान फ्रहिद एक आतंक वादी धे घुस्पेट की कोशिश हुई नाकाँ हिजबुल मुजाहिदिन के चीफ सेयद सलाओ दिन को मिला करारा जवाब केंद्र मंत्री वेंक एन आईडू ने किया पलटवार कहा सलाओ दिन को कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया और रियो अलम्पिक में भारत को मिली मिली जुली सौगार दीबा कर्माकर ने वोल्ट के फाइनल में प्रवेश कर रचाय तिहास महिला तीर अंदाजी टीम की खतम हुई चुनौती पियमोदी के कारेले में हाल ही में तेनाद किये गए सचीव भासकर खुलबे पियमो के सबसे अधिक वेतन पाने वाले नो करशाख हो गए है पियमो से जारी नए दस्तावेजों और वैब साइट के ये जानकारी मिली है ख़बर के मताबक पियमो ने अपने सभी अधिकारी और करमचारी की सारवजानी कर दी है सूचना के अधिकार के नियम के तहट पियमो ने खुद की पहल पर ये खुलासbuilt किया है इसके मुताबिक 1983 बैच के IAS अफसर भासकर खुलबे यहां सबसे ज्यादा वेतन पाने वाले अधिकारी हैं उनकी सेलरी 2,1450,000,000 रुपए प्रती महीने हैं उन्हें पिछले सब्ता ही प्रधान मंत्री का सचीफ बनाया गया है पिएमों में तीन सबसे बड़े अफसरों में पिएम के प्रधान सचीफ निफ्रेग मिश्रा, अतिरिक्थ प्रधान सचीफ पी के मिश्रा और राश्टि सुरक्ष सलहकार अजीद हुपाल को 1,62,500 रुपाए महीने वेतन मिलता है इन सबों का वेतन समान है क्योंकि ये तीनों रिटायर सरकारी अधिकारी है उत्तर प्रधेश विधान सबा चुनावों में आगास के तोर पर राखुल गांधी और सोनिया गांधी के सफल चुनावी कारिक्रमों से उतसाहिद कांग्रेस ने अलान किया यूपी में वो किसी के साथ चुनावी गटबंधन नहीं करेगी इस बात का एलान यूपी में कॉंग्रेस की मुख्यमंत्री उमीदवार श्रीला दिक्षित ने लखनों में प्रेस कॉंफरेंस किया श्रीला दिक्षित से जब नितिश कुमार की पार्टी जेटिव और ब्सपी से चुनावी गटबंधन के बारे में पूछा गया तो श्रीला दिक्षित ने साफ कहा कि किसी पार्टी से कोई गटबंधन नहीं होगा कॉंग्रिस अपने बूते खड़ी होगी और लड़ेगी श्रीला ने कहा कि पार्टी अपने उमीदवारों के नाम का एलान भी जल्द करेगी लेकिन कब करेगी इसका फैसला पार्टी करेगी खुद के चनाव लड़ने पर शीला दिक्षित ने कहा कि ये फैसला वो खुद नहीं लेंगी बलकि पार्टी का आदेश का पालन करेंगी वित्त मंत्री अरुन ज्येटली ने आज दोपहर में लोक सभा में ज्येस्टी सम्विधान संशोधन बिल चर्चा के लिए पेश किया ज्येटली ने इस बिल को राज्य सभा में पास कराने के लिए सभी पाटियों का शुक्रियादा किया फित्त मंत्री ने कहा कि 2011 में लाए गए जुयस्टी बिल में राजियों के घाटे की भरपाई का प्राधार नहीं था उन्होंने बताया निर्मान उत्पादन में लगे राजियों को राजस्व घाटे की चुंता थी जुयस्टी काउंसल के स्वरूप पर भी विवाद था जेटली ने कहा कि मजबूत लोकतंत्रों के कारण ही इस बिल पर केंद्रों राजियों की सहमती संभव हुई इस बिल पर प्रधान मंत्री मोधी शाम को 6 बजे सादन में बोलेंगे जुयस्टी को आर्थिक मोचे पर मोधी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्दी बताया जा रहा है पूर्व बियस्पी नेता स्वामी प्रसाद मौरिया आज अमिच शाक की मौजूदिगी में भारती जनता पार्टी में शपत लेक अश्रामिल हो गए 22 जुन को मायावती पर टिकट बेचने का आरूप लगाते हुई मौरिया ने बियस्पी से इस्तिफ़ा दे दिया था इस्तिफ़े के बाद मायावती ने मौरिया के आरूपों का जवाब देते उन्हें पार्टी से निश्कासित कर दिया था पिछले डेर महीने में YouP BJP के प्रभारी ओम प्रकाश माथुर ने स्वामी प्रसाद मौरिया की दो बार बीजे पी अध्यक्ष अमिच्षा से मुलाकात कराई थी मौरिय बीजे पी में आए इसका पूरा ताना बना ओम माथुर ने बना है ओमाथुर अच्छे से जानते हैं कि यूपी बीजेपी के अध्यक्ष केश्व प्रसाद मौर्या बिलकुल नहीं चाते थे कि स्वामी प्रसाद मौर्या बीजेपी में शामिल हो आतंकी संगटन हिजबल मुजाहिदिन के चीफ सेयद सलाउदिन ने कहा कि कश्मीर के मुद्दे पर भारत पाकिस्तान में परमानू युद हो सकता है सलाओदिन ने भारत को ये धमकी काराची में जमात ए इसलामी नेताओं की कश्मीर मुद्दे पर हुई जॉइंट न्यूस कॉंटरिंस के दौरां दी केंद्रमंत रिवेंक एनाइडू ने सलाओदिन की धमकी पर कहा वो है कौन और उसे कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया उन्होंने कहा कि धमकी से कुछ नहीं होगा ऐसे लोग सिर्फ पब्लिसिटी के लिए इस तरह की बाते करते हैं हिजबुल चीफ ने कहा कि मैं भारत पाकिस्तान के वी चोथे युद की भविश्यवानी भी कर सकता हूँ क्योंकि कश्मीरी किसी भी स्थिती में समझोता करने के मूट में नहीं है जमुकश्मीर में ज्वारी तनाव को देखते हुए आज लगातार 31 वे दिन कई इलाकों में कर्फियू और प्रतिबंध जारी है जिसके कारण जन जीवन प्रभावित है पुलिस सूत्रों के मताबिक अनंतनाग, कुलगाम, शोपिया और पुलवामा में कर्फियू है जब कि श्वीनगर, सुपोर, बारामुला, हंदवाडा और कुपवाडा में प्रतिबंध चारी है यहाँ पिछले माँ भड की हिंसा के बाद से पहली बार जिला प्रशासन के कई वरिष्ट अधिकारियों ने कहा है कि वे मीडिया से बात करने के लिए अधिकरत नहीं है अलगाबादियों निश्वीनगर में सिविल सेकेटरिय और अन्य प्रशासनिक कारलेक तक लोगों से सडख मार्क बाधित करने को कहा है शेक्षनिक संस्थान, कारुबारी प्रतिश्थान और सार्वजनिक परिवहन भी पिछले एक माँ से अधिक समय से बंद है अलगाबादी नेताओं को एतियात के तोर पर हिरासत में रखा गया है जमुकश्मीर के कुपवाडा जिले में नियंतरन रेखा के पास आतंकियों और सीमा सुरक्षा बल के जवानों के बीच मुटभेर की खबर आई है बताया जा रहा है कि आज हुई इस मुटभेर में B.S.F. के दो जवान फ्रहीत हो गए हैं जबकि एक आतंकी को भीमार गिराया गया है कुपवाडा के लिए अतिरिक्थ सुरक्षा बलो को रवाना कर दिया गया है हलाकि ये अब तक साफ नहीं हुआ है कि ये मुटभेर घूस पेट की कोशिश के दोरान हुई या फिर आतंकी इलाके में पहले ही से मौजूद थे जानकारी मिली है कि जमु कश्मीर के कुपाडा जिले के माच्छिल सेक्टर में इनकाउंटर अब भी जारी है पाकिस्तानी खुविय एजनसी आईस आई अंतराश्ट्रियस सीमा और लोसी के जरिये बड़े पैमाने पर घूस पेट कराने की कोशिश में है भारतिय सुरक्षा एजनसीों ने आतंकियों के घूस पेट करने की आठ जगाओं और आतंकियों के मूवमेंट का पता लगाया है लशकर कमांडर, शहबाज, उर्फ, लतीफ अपने साथ-साथ आतंकियों के ग्रुप में तंगधार सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है हिजबल मुजाहिदिन के आठ आतंकियों का ग्रुप उरी सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है जेश के 5-6 आतंकियों का एक ग्रूप बिमला पोस्ट के नजदीग घूस पेट करने की कुशिश में है सुरक्षा एजिंसियों ने इसके साथ हिलशकर जेश और हिजबुल के आतंकियों की बादशीत को इंटरसेप्ट किया है कश्मीर में बड़े आतंकी हमले की प्लानिंग का खुलासा इस इंटरसेप्ट बादशीत से हुआ है इसमें आतंकी कोड के जरिये बात करने सुनने गए है पाकिस्तान के बलुचुस्तान प्रांद के क्वेटा में एक सरकारी अस्पताल में धमाका हुआ है आज सुभा हुए इस बम धमाके में अब तक 45 लोगों के मारे जाने की खबर है वही बलुचुस्तान के मुख्य मंतरी ने हमले के लिए भारत को जिम्यदा ठेराया है पाकिस्तान के जीओ टीवी के अनुसार बलुचुस्तान के मुख्यमंतरी सनाउलला जिहरी ने आज भारत पर आरोप लगाते हुए कहा कि क्वेटा हमले के पीछे भारतिय खूफिय एजनसी रौका हाथ है शुरुवाती जानकारी के मताबिक एक आत्म घाटी हमला बताया जा रहा है क्वेटा में एक वरिष्ट वकील की हत्या के बाद हुए इस ब्लास्ट में घायल होने वाले अदिकतर वकील ही बताय जा रहे है घायलों की संख्या तीज बताय जा रही है अब तक किसी भी आतंकी संगठन ने इस हमले की जिम्मदारी नहीं ली है इलाबाद की एक स्कूल में राश्ट्रगान गाने पर पाबंदी लगाने वाले स्कूल पर प्रशासन ने कड़ी कारवाई की है पुलिस निदेश रो का मुकदम दर्ज कर स्कूल प्रबंधक को गिरफतार कर लिया है इसे पहले स्कूल की प्रिंसिपल सहित आठ टीचर्स ने स्कूल में राश्ट्रगान गाने की पाबंदी लगा देने पर इस्तिफा दे दिया था इस्तिफा देने वाले टीचर्स का कहना है कि राश्ट्रगान गान सम्विधान की ओर से दिया गया मूल अधिकार है स्कूल प्रबंधन ने जब इसे गाने पर इतराज जताया तो उन सब को इस्तिफा देने पर मजबूर होना पड़ा प्रशासन ने जाज कराई तो पता चला कि ये स्कूल बिना मानिता के ही चल रहा है प्रशासन ने स्कूल को सील कर दिया है स्कूल प्रबंधन ने बताया कि राश्ट्रगान में भारत भागय विधाता के भारत शब्द से उन्हें एतराज है राश्ट्रगान से भारत शब्द नहीं हटाया जाएगा तो वे स्कूल में राश्ट्रगान गाने नहीं देंगे बीजेपी के लिए मुस्लिम समुदाय के लोगों को अपने साथ जोना हमेशा से टेड़ी खीर साबित हुआ है लेकिन अब बीजेपी की नाजर अलप संख्यक वोटो को लुभाने में लग गई है पार्टी नेता खुद को मुस्लिम और इसाई समुदाय को अपने साथ जोने की कवायत शुरू करने जा रहे है इसके लिए बीजेपी अलपसंख्यक सम्मेलन आयोजित करने जा रही है जिसमें खास्तोर पर मुस्लिम और इसाई समुदाएं के युवाओं के विचारों उनकी समस्या सरकार की नीतियों पर उनकी राय लेगी इन युवाओं के सामने आने वाली समस्याओं को कैसे दूर किया जाए इसी एजेंडा पर बीजेपी काम करेगी यही नहीं बीजेपी इन युवाओं की राय भी लेगी इस समेलन को बीजेपी अगस्त के अंतिम सप्ता में आयोजित करेगी भारतिय रिजर्व बैंक के एक नए गवनर को लेकर ताजा अटकले सामने आई है शुकरवार को रिजर्व बैंक के पूर्व दीप्टी गवनर सुबीर गोकर्ण ने गवनर रगुराम राजन से मुलाकात की थी इसी हफ़ते गोकर्ण ने आर्थिक मामलों के सचीफ शक्तिकांत दास से भी मुलाकात की थी सूतरों के मताबिक केंद सरकार ने अब तक ये साफ नहीं किया है कि वे नए गवनर के नाम का एलान कब करेगी हलाकि ऐसी संभावना जोताई जा रही है कि इस अफ़ते के अंध तक नए गवनर के नाम की घोशना हो जाएगी पहले आर्बी आई के गवनर के पद के लिए जिन लोगों के नाम की चर्चा थी उन्हें मुख्य आर्थिक सलाकार अर्विंद सुब्रमानियम, विश्व बैंक के पूर्व मुख्या अर्थशास्त्री कोशिक बसू, नीती आयोग के उपाध्याक्ष अर्विंद पंगडिया और आर्वियाई के पूर्व दीप्टी गवनर राकेश मोहन और भारतिय स्टेट बैंक के चेर्रमेन अरुंदती भटचारे का नाम शामिल था इस न्यूस बोलचन में फिलहाल अतना ही, ताज़त अरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेटो टीवी से, नमस्कार